हिंदी सिनेमा के आइकॉनिक डारेक्टर रही यस्चोपडा के बड़े बेटे आदित्य ने मुंबई के एच आर कॉलेज से ग्रेजुएशन किया है और बहुत कम उमर में ही उन्होंने फिल्म डारेक्शन में कदम रखा और कामियाब भी हुए आदित्य ने हमीशा लीक से हट कर फिल्में बनाई है जिनकी चर्चवा अक्सर ही की जाती है इतनी सफलता हासिल करने के बाद भी बहुत कम ही ऐसा होता है कि जब उन्होंने कैमरे का सामना किया हो इसके पीछे भी एक बहुत ही बड़ी वज़ा है दरसल उन्हें एक गंभीर बिमारी है जिसके कारण वो लाइम लाइट से दूर रहना पसंद करते हैं वो अपनी बाते अपनी फिल्मों के जरीए पूरी दुनिया के सामने रखते हैं बता दे वो सिर्फ 18 साल के थे जब उन्होंने अपने पिता के साथ असिस्टेंट डारेक्टर के तौर पर काम शु देने वाला है एक ऐसी वज़ा है जिसे जानकर लोग हैरान रह जाएंगे इसी कारण वो कभी किसी इंटर्वीव या प्रेस कॉंफरेंस में हिस्सा नहीं लेते मीडिया रिपोर्ट की माने तो अधित्या एंटी सोशल पसनेलिटी डिस ओर्डर से जूज रही है इस बिवा लाइफ की बात करें तो अधित्या बहुत बातुनी है उन्हें कई बार फोन पर घंटो अपने करीबी लोगों से बाते करते देखा जा चुका है वही आधित्या और रानी मुखर जी के चर्चे एक समय पर बॉलिवुड के गलियारों में खूब हुआ करते थे हालाकि दोन एक प्लभ घंटो तहर रानी का प्यार परवान चड़ रहा था तब अधित्या शादी शुदा थे वो पिता यह शोप्रा पत्नी पायल और अन्य परीवार वारों के साथ मुझे में रहा करते थे ऐसा कहा जाता है कि यह शोप्रा को अदित्य और रानी का रिष्टा पसंद नहीं था यह शोप्रा नहीं चुआते थी कि अदित्य पाइल को तलाग दे इस बात से नराज होकर अदित्य घर छोड़ होटल में रहने लगे थे आखिरकार यह शोप्रा ने बेटे आदित्य की इस जिद के आगे हार मान ली और रिष्टे के लिए राजी हुए कई सालों तक डेटिंग के बाद आदित्य और रानी ने 2014 में इतली में श्रादी की ती दोनों की एक बेटी आदीरा है वहीं आप देख रही है नेक्स नाइ न्यूज और मैं आपके साथ सादिका को और धन्यवार